Hey guys, and release हो गया है the wheel of time का एपिसोड फाइव, पूरे एक घंटे का, जिसमें इतना एक्शन तो नहीं पर हाँ डिटेल्स काफी सारी हैं जिसे इस वीडियो के अंदर एक्सप्लोर करेंगे। एंड ऑब्वियसली स्पॉइलर तो भर भर के होंगे। मेक श्योर कि आपने एपिसोड फाइव को अच्छे से कंप्लीट कर लिया हो। अब देखो, सबसे पहले अगर बात करें पेरिन और इग्वेन की, तो इन्हें पकड़ लिया है व्हाइट क्लोक्स ने। अब क्वेश्चन ये निकल के आता है कि ये व्हाइट क्लोक्स असल में है कौन, जिन्हें हम पहले भी एपिसोड टू में देख चुके हैं, पर वहां पर इनके बारे में कुछ खास रिवील नहीं किया गया था, पर यहाँ काफी कुछ है। तो बुक के अकॉर्डिंग इन्हें कहा गया है चिल्ड्रन ऑफ the light. और अगर एक लाइन में इनके बारे में समझाऊं तो बस इन्हें यही लगता है कि हर बंदा या फिर बंदी जो कि वन पावर यानी कि एक शक्ति का यूज कर सकते हैं, वो निशाचर के साथ है, यानी कि उसके लिए लड़ रहे हैं और ये उन्हें मार देते हैं। इसीलिए आईएसईडाई की अंगूठियों का कलेक्शन इसके पास है, क्योंकि ये तो उन्हें हजम कर गए, मींस मार दिया उन्हें। और वहीं अगर बात करें पेरिन और इग्वेन की, तो वेल्डा के कहने पर जब इग्वेन ध्यान लगाती है तो वो एक शक्ति का यूज तो नहीं कर पाती, पर उसके ऐसा करने से पेरिन के अंदर से कुछ आवाज आती है घुर्राने वाले टाइप की, और इसकी वजह से वेल्डा डिस्ट्रैक्ट होता है और इग्वेन उसे मार देती है। और उसके बाद कैंप पर कुछ भेड़िए हमला कर देते हैं, पर ये इग्वेन और पेरिन को कुछ भी नहीं करते। और फिलहाल इसका रीजन एपिसोड फाइव में तो एक्सप्लेन नहीं किया गया है, पर मे बी ये भेड़िए पेरिन नहीं बुलाए हैं, बस वो जानता नहीं है अपने अंदर की पावर को। पर इसका मतलब ये नहीं कि पेरिन ही ड्रैगन का अवतार है। और वहीं अगर बात करें रैंड एल्थोर की, जो कि बुक के अकॉर्डिंग ड्रैगन रिबॉर्न है, तो ये मिलता है लॉयल से, जो कि एक अमानुष है। बस ये समझो कि ये मॉन्स्टर जैसे दिखते हैं पर असल में है नहीं, और ये बिलोंग करते हैं स्टैंडिंग नाम की कम्युनिटी से, और कभी कभी ही इंसानों के बीच आते हैं। योद्धा नहीं होते, इसीलिए लड़ाई को अवॉइड भी करते हैं, पर काफी समझदार होते हैं। और लॉयल ही पहला होता है जो कि ये बताता है कि रैंड और उसके दोस्त टेवरेंस हैं। अब क्वेश्चन ये निकल के आता है कि ये टेवरेंस क्या है। अब है तो काफी कॉम्प्लेक्स, पर आसान भाषा में ये वो लोग हैं जो कि थ्रेड्स को इन्फ्लुएंस करते हैं कुछ चेंज क्रिएट करने के लिए। अब थ्रेड्स क्या है, तो जितनी भी आईएसईडाई ट्रू सोर्स यानी कि वन पावर का यानी कि एक शक्ति का यूज करती है, तो वो वहां से पावर थ्रेड्स यानी कि तागों की फॉर्म में ही लेती है और बाद में उसे बुनकर अपनी खुद की पावर क्रिएट करती है। और इसीलिए आईएसईडाई ध्यान लगाकर ट्रू सोर्स से शक्ति लेती है, फिर हाथ ऐसे करती है, वहां पर कुछ बनता है और फिर हाथ घुमा घुमा कर फिर फेंकती है। कहने का मतलब यहाँ पर हर चीज का लॉजिक है, एंड इसीलिए आपको वहां पर लाइंस दिखती हैं क्योंकि वो थ्रेड्स हैं और एक नहीं बहुत सारे होते हैं। अब चौथे एपिसोड की एंडिंग में हमने देखा था कि लोगेन एबलार की ताकत उससे छीन ली गई है, पर एक आईसेडाई की जान गवाकर। और जैसा कि शो में हमें दिखाया गया है कि आईसेडाई और उसके रक्षक का रिश्ता बहुत गहरा होता है, चोट एक को लगती है, दर्द दूसरे को भी होता है। और यही कुछ हुआ स्टेपिन के साथ। अब उसके पास मौका था कि वो किसी और आइसेडाई के लिए रक्षक बन सकता है, पर उसे अपनी जान देना ज्यादा सही लगा, जिसका दुख सबसे ज्यादा लेन को हुआ। और एपिसोड फाइव हो गया एंड। ऑल्दो यहाँ पर कोई ऐसी एंडिंग नहीं दी जिसको देखने के बाद एपिसोड सिक्स देखने की क्रेविंग और भी ज्यादा बढ़ जाए, पर एपिसोड फाइव के नाम के हिसाब से ब्लड कॉल्स ब्लड, ये काफी सही एंडिंग थी एंड काफी इमोशनल भी। तो बस फिर आज का ज्ञान यहीं पर खत्म करते हैं। एंड शो के fans hashtag the wheel of time comment करना मत भूलना। तो बस फिर आज के लिए इतना ही, और अगर गलती से भी वीडियो अच्छा लग गया हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर, जो कि आप में से कुछ लोग तो करते हैं और कुछ नहीं करते। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।